नमस्कार, Padtaal Duniya Bhar Ki में आपका स्वागत है। देश दुनिया किस तरह से जुड़ी हुई है, एक देश का संकट किस तरह से दूसरे देशों को प्रभावित करता है, इस पर पैनी नजर हम आपके साथ बनाए रखते हैं। आज सबसे पहले हम चलेंगे अपने पड़ोसी देश श्रीलंका की तरफ। श्रीलंका पिछले कुछ समय से जबरदस्त उथल-पुथल से गुजर रहा है। वहां पर गंभीर आर्थिक संकट जो राजनीतिक संकट में तब्दील हो रहा है, इस पर हम बात करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, जिस तरह से पूरी दुनिया ने देखा कि श्रीलंका में जो लंबे समय से संकट चल रहा है, कल एक बड़े पैमाने पर हड़ताल हुई जिसमें तकरीबन श्रीलंका पूरी तरह से थम गया। मांग बहुत साफ थी तमाम दलों की, ट्रेड यूनियंस की, कि जिस तरह से श्रीलंका को डुबोया है Rajapaksa और उनके पूरे परिवार ने, जो सत्ता पे काबिज हैं अभी भी, उनके खिलाफ एक बड़े पैमाने पे जो आक्रोश है उसकी परिणति कल हमें दिखाई दी। कल की हड़ताल का क्या सिग्निफिकेंस है, कैसे हम भारत से इसे देखें?
देखिए, जो कल की स्ट्राइक है, हड़ताल है, उससे साफ है कि जो एलियनेशन Rajapaksa Family की, क्योंकि वो पूरी तरह से वही सरकार इस वक्त पकड़े हुए हैं, उनके पाँच छः कैबिनेट में है, प्रेसिडेंट भी उनका, प्राइम मिनिस्टर भी उनका, तो ये सब देखते हुए लोगों के जो गुस्सा इस सरकार पे है वो Rajapaksa Family के पर भी है। और इसीलिए गोटा गोटा गो ये स्लोगन पॉपुलर हुआ है और काफ़ी बड़े पैमाने पे आप जो कह रहे हैं, लोगों ने, हर स्तर के लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया,
हाँ, तकरीबन सारे जो श्रमजीवी से लेके अलग-अलग सेक्शन से सभी लोग थे।
अलग अलग सेक्शन सभी लोग थे। और लगता है जो व्यापक जो असंतोष है वो राजनीतिक असंतोष में जो बदला है वो कम नहीं हुआ इनकी कैबिनेट रीशफल से। तो एक तो ये है कि जो उनकी एलियनेशन है, जो दूरी हुई है जनता से, वो दूरी इस वक्त कम होते को दिखाई नहीं पड़ता।
हाँ, क्योंकि बीच में इन्होंने कोशिश की थी कि कैबिनेट से कुछ लोगों को, जो उनके परिवार के लोग थे, हाँ, कुछ राजा पक्षों को निकाल दिया था, रखे था, तो उससे लगता नहीं है कि कोई मामला बना है अभी।
कुछ राजा पक्षों को निकाल, कुछ राजा पक्षों को रखे, लग तो नहीं रहा इससे कोई सुझाव, कुछ सुधार होने की संभावना है उनकी छवि की। तो सवाल यह है कि और क्या कदम ले सकते हैं, आर्थिक को अलग रख रहा हूँ इस वक्त, पर क्या दूसरे राजनीतिक दलों से बैठक करके कुछ बातचीत करें, क्या दूसरे जो श्रमजीवी पक्ष हैं, जो यूनियंस हैं, इनके साथ बैठ के बातचीत करें, क्या एक कलेक्टिव कोशिश करें, ये सब कदम दिखने को नहीं मिल रहा है, क्योंकि आया ही है शक्तिशाली एक फैमिली, उसका जो छवि था कि हमने सेसेशनिस्ट को, तमिल सेसेशनिस्ट को हरा दिया है पूरी तरह से,
इतने बड़े पर संहार किया, सबको खत्म कर दिया, सारे विद्रोहियों को।
और इसके बाद जो जनवाद का एक एक हिसाब से तिलांजलि भी दिया है, तो ये सब एक स्ट्रॉन्ग मैन को जो इमेज लेके आए थे, और वो जो सोच रहे थे इससे हम पूरे सरकार को चला लेंगे, वो इस वक्त विफल हुआ है, सिर्फ राजनीतिक कारणों से नहीं, आर्थिक कारणों से भी। कोविड नाइन्टीन उसके ऊपर जो उनके इकोनॉमी पर असर पड़ा, अभी जो वो बातचीत कर रहे हैं, ये अगर हम देखें तो परिप्रेक्ष्य तो अर्थनीति है, पर राजनीतिक संकट से जो पैदा हुआ है उससे उभरने की हमें लग नहीं रहा कि इस वक्त कोई संभावना है। ये ये जो तनाव की स्थिति चलने वाला लग रहा है, चलेगा। और Rajapaksa Family और उनकी पार्टियों की जो इस वक्त कब्जा है सत्ता पे, लगता नहीं वो इस तरह से आसानी से वो भी पीछे हटेंगे, क्योंकि सही बात तो ये है ऑपोजिशन से बातचीत करने की और कैसे इसको इस इस अर्थनीतिक संकट में सबको साथ ले, उस तरह का कोई कदम स्ट्रांग मैन के ही प्रॉब्लम होता है कि हम ही सब सब हम ही सब जानते हैं, हम ही सब करेंगे, आप लोग चुपचाप बैठे रहिए।
कि वो किसी से बात नहीं कर सकते, नीचे नहीं आ सकते, झुक नहीं सकते।
ये जो तस्वीर है ना, तो वहाँ लगता है कि संकट जब होता है इस तरह से तब ये चलता नहीं है, वही हमको देखने को मिल रहा है। तो ये तभी इसमें हल होगा, ये तो राजनीतिक रूप से बातचीत करे, ये तो आर्थिक संकट कम हो। इसीलिए आर्थिक संकट जो है इस वक्त ये बुनियादी संकट श्रीलंका के सामने है।
एक संक्षेप में मैं आपसे जानना चाहूंगी कि श्रीलंका का जो संकट है उसे भारत से भी जोड़ के देख रहे हैं, ये बताया जा रहा है कि भारत को भी सबक सीखना चाहिए। आगे क्या आपको लगता है कि कोई हल निकल रहा है, या जो ये इकोनॉमिक मॉडल जो अपनाया था श्रीलंका ने, जिसमें आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक का बहुत अहम योगदान था, उसके भी विफल होने की कहानी है, आगे क्या लगता है श्रीलंका का रास्ता क्या रहेगा, क्योंकि भारत भी प्रभावित उससे हो रहा है?
देखिए, मूल जो श्रीलंका का आर्थिक संकट है इससे है, एक तो ये बहुत पहले ही नियोलिबरल आइडियोलॉजी के गिरफ्त में थे कि सरकारी इंटरवेंशन नहीं ज़्यादा करना चाहिए, मार्केट ही सब कुछ करेगा, और इसीलिए हमारी जो आर्थिक व्यवस्था है उसकी रुझान यही होना चाहिए कि पूंजीवादी जो शक्तियां हैं वो क्या चाहते हैं उनको सहूलियत दें और उनसे हम सीखें कि कैसे हमारा आर्थिक नीति चलाना है। ये पुरानी जो समझ थी, जो एक नेहरूवियन कह सकते हैं कि राष्ट्र के ज़रिए चलना है, वो छोड़ के वो उदार जो कहते नव उदारवादी चिंताएं जो है वो काफ़ी उससे प्रभावित थे।
हम्म
और दूसरी चीज़ जो इनका था कि इनके इकोनॉमी एक हिसाब से इस पर चल रहा था, जैसे कि टूरिज़्म पे। टूरिज़्म पर बहुत बड़ा जो धक्का पहुंचा कोरोना के वक्त पे, तो एक बहुत दे तो एक सोच लीजिए श्रीलंका का जो पर कैपिटा इनकम है हमसे ज़्यादा था, हिंदुस्तान से ज़्यादा था।
कोरोना के समय,
तो वहाँ पर एजुकेशन काफ़ी अच्छा था, मेडिसिन्स की काफ़ी सहूलियत थी, हमसे ज़्यादा आगे थे।
हाँ, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में उसकी स्थिति अच्छी थी।
तो ये सब देखते हुए उनका जो इकोनॉमिक वीकनेस जो था ये था कि काफ़ी हद तक वो डिपेंडेंट थे आपका फॉरेन टूरिज़्म की इनकम से। टूरिज़्म क्योंकि कम हो गया कोरोना के दौरान, तो उनके एक इमीडिएट एक क्राइसिस पहुंचा।
तो ताश के पत्ते की तरह बहुत सी चीजें गिर गई।
दूसरी बात है कि इनके काफ़ी लोगों ने कहा था वो चीन से बहुत ज़्यादा ब्याज लिए, ऋण ऋण लिए हैं, बोरोइंग्स करके इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कर रहे हैं, तो चीन के लिए ये हुआ है। हकीकत तो यह है कि चीन, भारतवर्ष, अमेरिका ये सब बराबर की कर्जदार है उनके लिए। तो इसीलिए इनके कर्जा का जो ब्याज वगैरह है इतना ज़्यादा नहीं है जो लोग कह रहे थे। मूल ब्याज जो उनको देने को उनको देना पड़ रहा था वो है फॉरेन बैंक्स को, और ये फॉरेन बैंक्स वेस्टर्न बैंक्स थे, प्राइवेट कैपिटल। तो विदेशी पूंजी 50 प्रतिशत से ज़्यादा ऋण जो श्रीलंका का था वो विदेशी पूंजी के लिए था, और वो ना चीन ना हिंदुस्तान से कोई उसका कोई संबंध था। तो एक तो एक बहुत बड़ा इशू जो है, और वर्ल्ड बैंक सबसे बड़ा सेकंड बिगेस्ट कर्जदार जो है वर्ल्ड बैंक था, वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ वगैरह थे।
वर्ल्ड बैंक,
तो इसीलिए जो आर्थिक संकट बेसिक स्ट्रक्चरल इम्बैलेंस इकोनॉमी की जो थी उस पर था, और उसके लिए जूझने के लिए उन्होंने और जो बेवकूफ़ी वाली बात हमने पहले चर्चा कर चुके हैं, फर्टिलाइज़र कहा कि बहुत महंगा पड़ रहा है, फर्टिलाइज़र बंद कर दे, सब ग्रीन फर्टिलाइज़र यूज़ करें, किसी ने समझाया होगा उसी से फर्टिलाइज़र का काम हो जाएगा।
फर्टिलाइजर्स,
वो अलग विषय है कि होएगा नहीं होएगा, पर सवाल है कि एक साल में तो नहीं होगा, साफ है। और इसलिए इनका फूड अब जो है फूड ग्रेन्स को भी बड़े पैमाने इनको इंपोर्ट करना पड़ रहा है, क्योंकि फूड जो उत्पादन था वो इमीडिएटली वो ड्रॉप कर गया। तो ये सब मिल के अब सवाल है कि इमीडिएट सोल्यूशन क्या है कि उनके पास बिज, बिजली के लिए, गाड़ी चलाने के लिए, ट्रक चलाने के लिए, उसके लिए भी उनके पास ईंधन नहीं है।
जी, ईंधन नहीं है, ईंधन नहीं है
तो फॉरेन एक्सचेंज इमीडिएटली चाहिए। तो चीन और भारतवर्ष दोनों ने फॉरेन एक्सचेंज का ऋण तो दिया है, अब वो वर्ल्ड बैंक से नेगोशिएट कर रहे हैं ऋण लेके इमीडिएटली इस इस करंट क्राइसिस से निकल पाए या नहीं। तो ये अगर निकल जाते हैं तब उनको दो तीन साल का मोहलत मिलेगा, क्या करेंगे।
जी,
पर वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ अब जानते हैं बड़ा भारी पड़ता पड़ता है, क्योंकि इनकी जो पॉलिसीज़ होती है इसके बाद ये कहते हैं कि आपकी जितने सारे सारी चीज़ें इसको बेच दो विदेशी पूंजी के पास, और उससे आप जो है इसको आपका इकोनॉमी और भी एफिशिएंट हो जाएगा।
हम्म,
सवाल है कि यही चीज़ तो पहले कर चुके हैं, मैंने इसीलिए कहा था कि पचास प्रतिशत कर्ज तो प्राइवेट कैपिटल के पास है, विदेशी प्राइवेट कैपिटल के पास है। तो अगर वो बढ़ेगा तो उससे कितना फ़ायदा होगा वो देखना पड़ेगा। पर इस वक्त जब ईंधन और खाने के लिए उनको इंपोर्ट करना पड़ रहा है तो और क्या होगा, क्योंकि इससे तो कोई टूरिस्ट भी नहीं आएगा ना।
बिल्कुल जीवन का संकट बना हुआ है। जी।
अगर आप जाना जाना आना नहीं है, बिजली की छः घंटा आठ घंटा की कटौती है तो कौन आने वाला है आपके यहाँ।
जी।
तो ये सब देखते हुए एक नॉर्मलाइज करे और भी कर्ज में डूबे, ये रास्ता वो उनको अपनाने के लिए।
और इसी बीच वहाँ की जनता एक राजनीतिक विकल्प के तौर पे और जो मौजूदा लोग हैं उनके खिलाफ भी आंदोलन बहुत जो स्वाभाविक है वो चला रही है। जी।
हाँ, पर इससे यही हो सकता है कि राजपक्षे चले जाए, पर और पक्ष जो आएगा पक्ष से अच्छा होगा या नहीं वो नहीं बता सकते, क्योंकि राजनीतिक चैलेंज तभी ठीक चैलेंज हम मानेंगे जब आर्थिक तौर आर्थिक स्तर पे भी एक ऑल्टरनेटिव वो दे पाए, विकल्प दे पाए कि श्रीलंका लिए आर्थिक ऑल्टरनेटिव क्या है, किस रास्ते पे वो चले।
जी। एक विकल्प के एक विकल्प लेकर विकल्प लेकर।
और वो जब तक नहीं करेंगे तब एक रेकरिंग क्राइसिस की संभावना यहाँ पर रह जाएगी।
जी। अब हम आपसे जानना चाहेंगे कि रूस और यूक्रेन के बीच जो संघर्ष चल रहा है उसमें रूस ने जिस तरह से बुल्गारिया और पोलैंड के लिए ईंधन की सप्लाई रोकी है, गैस रोकी है, इसका क्या असर पड़ेगा? क्योंकि इससे सारा सिर्फ यही दोष दो देश नहीं, पूरी दुनिया प्रभावित होती दिखाई दे रही है।
देखिए, पहली बात तो है ये यूक्रेन की लड़ाई का डायरेक्ट फॉल आउट नहीं है, इससे जुड़ा नहीं है। जुड़ा इससे है कि रशिया की पूरी जो फॉरेन एक्सचेंज यूरोपियन यूनियन की बैंक में थी, सेंट्रल बैंक यूरोपियन यूनियन की, और अमेरिका की जो सेंट्रल बैंक के पास थी, दूसरे बैंकों के पास थी, वो जब्त कर लिया। वो जब जब्त कर लिया, सीज किया, सीज करने के बाद रूस अब कह रहा है कि अगर आपको हम गैस देंगे, आप हमको डॉलर में पैसा देंगे और या तो यूरोज में पैसा देंगे, पर अपने ही बैंक में रखेंगे, इसका मतलब उसको भी आप सीज कर सकते हो।
वो जो सीज किया उन्होंने,
तो इसका मतलब मैं गैस आपको दूं, पैसा हमारे पास आए ना, और पैसा आप ही के पास अब रख लें और कल कहें कि नहीं नहीं हम समझते आप बड़ा गलत काम कर रहे हो और भी, तो इसलिए ये भी हम जब्त कर लें। तो इसका मतलब है कि हम फ्री में आपको गैस दे, ये बात आप कहना चाहते हो, तो ये हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। गैस लेना है तो रूबल में दीजिए। तब उन्होंने कहा यूरोपियन यूनियन के हमारी सैंक्शंस है आपके ऊपर, तो रूबल में हम दे नहीं सकते। तो कहा ठीक है, Gazpom बैंक में हम एक अकाउंट अकाउंट खोलने की व्यवस्था रखते हैं, उस पर आप डॉलर में कहो, यूरोपियन आपका यूरो यूरोस में कहो, आप वहाँ जमा करो। Gazpom बैंक जो है वो रूस का रूबल्स लेके, डॉलर्स रूस भेज के, रूबल्स लेके आपको गैस सप्लाई कर देगी।
रूबल में पैसा देकर।
तो ये रूबल का कन्वर्शन आपको नहीं करना पड़ेगा, Gazpom बैंक करेगा। तब यूरोपियन यूनियन ने खुद कहा है कि हाँ ये हमारा सैंक्शंस के ख़िलाफ़ नहीं है। तो ये जो बात हुई तो इसमें पोलैंड और बुल्गारिया ने कहा कि हम तो हमको डॉलर्स में ही दें, यूरोस में ही देंगे, हम और किसी इस पे नहीं देंगे, हम इस इस चीज़ को नहीं मानते, क्योंकि पोलैंड और बुल्गारिया दोनों बहुत कम गैस खरीदते हैं। पोलैंड ऑल्टरनेटिव व्यवस्था कर रखा है और बुल्गारिया की मैप में अगर देखें, या जो मैप हमारी है तो उस पर देखेंगे बुल्गारिया के जो सोर्स फ्लो है वो ऑल्टरनेटिव सोर्सेज भी उनके पास है, क्योंकि वो टर्की से ले सकते हैं जो कि खुद आपका रूस से लेता है, पर वो इसके बाद वो दूसरों को दे सकते हैं, तो टर्की और भी लेते हैं दूसरे देशों से भी, तो उनके पास ऑल्टरनेटिव्स हैं।
लेकिन वो हाँ, रूसी से लेते हैं, टर्की भी
और पोलैंड और बुल्गारिया इस वक्त बहुत कम गैस रूस से लेते हैं, रूस से।
रूस से ले रहे हैं। हम्म।
तो ये जो उनकी पाइपलाइन है उस पर काफ़ी टाइम वो उल्टा आता है गैस, जर्मनी से पोलैंड के पास आता है कि जो जर्मनी नॉर्थ स्ट्रीम से आपका रूस से लेता है। तो सवाल है कि मुख्य चीज़ इसमें यह है जो बड़े इम्पोर्टर्स हैं गैस की, आपका जर्मनी, इटली, फ्रांस, स्पेन, इन देशों की क्या हल होगा, वो क्या कर रहे हैं। तो कल की जो अखबार की खबर है, फाइनेंशियल टाइम्स दूसरे अखबारों को भी जो खबर है कि 10 बड़े बड़े जो गैस खरीदारी करना चाहते हैं उन्होंने Gazpom बैंक में अकाउंट खोल लिए हैं। ई एन आई, सो इटली के सबसे बड़ा जो ऑयल एंड गैस बिजनेस करता है, उसने अकाउंट खोला है।
यानी कि जो रूस की शर्त थी वो इन लोगों ने मानी, क्योंकि इनके लिए अनिवार्य ही था तकरीबन।
तो मानी है, हाँ, उस पर मैं आना चाहता हूँ अनिवार्य पर पर सवाल है कि रूस की डिमांड ये जायज़ इसलिए है, आपने पैसा सीज किया है, अब कह रहे हो कि ब्लैकमेल है, हमको आपको रूबल में देना पड़ेगा, पर रूस के पास चारा क्या है कि आपको अपने बैंक में अगर आप पैसा रखोगे, रूस का जो पैसा है, तो कल फिर जब्त नहीं करोगे, ये तो अब गारंटी नहीं दोगे। तो जब ये गारंटी नहीं दे दोगे, जब आप जब्त कर ही लिए हो 300 बिलियन डॉलर रूस का जो सप्लाई का पैसा अमेरिका और रूस के यूरोपियन यूनियन के बैंक में तो जब्त कर लिया है। फ्रीज करना का मतलब इस वक्त तो जब्त ही कर लिया है ना।
जी।
तो अब कहो कि नहीं गैस आप दो हमें, पर उसका पैसा हम अपने पास ही रखेंगे, ये जो शर्त है लगता है बेबुनियाद है। तो ये यूरोपियन यूनियन, हाँ, ये यूरोपियन यूनियन की चीफ कह रही है, उर्सुला वॉन डर लेन जो है वो कह रही है ब्लैकमेल कर रहे हैं हमें, अपना जो रूबल में खरीदना बेचना चाहते हैं, ये हम हम समझते हैं ब्लैकमेल है।
ये इनजस्टिस है ये तो, हाँ।
अरे भाई पैसे उनको दे दो तो, तो आपने जब्त कर लिया है तो बात ही ख़त्म हो जाएगी, वो तो आप कर नहीं रहे हो।
हम्म हम्म।
तो इसीलिए मैं कहता हूँ बेबुनियादी बात ये ये कह रहे हैं। और चिंता की बात उनके लिए ये है कि यूरोपियन यूनियन को इस गैस से, रूस की गैस से, रूस की तेल और रूस की कोयला से इमीडिएटली कोई हल नहीं है। दुनिया में कितना है वो तो बात की बात है, इस वक्त कोई हल नहीं है क्योंकि करीब 40 प्रतिशत पैंतालीस प्रतिशत जो ईंधन वो रूस से आता है और वो अगर बंद कर देगी उनकी इंडस्ट्री भी बंद होगी और जो हीटिंग के लिए, कुकिंग के लिए और जो चीज़ें है ट्रांसपोर्ट के लिए, हर चीज़ के लिए उन पर उसका रिप्लेसमेंट कम से कम दो साल के लिए नहीं है।
सारे जो चलता है वहां पर,
तो ये जो क्राइसिस है सबसे ज़्यादा इस पे जर्मनी है, इसके बाद इटली, स्पेन वगैरह है, तो फ्रांस भी है, फ्रांस थोड़ा कम क्योंकि उसके पास न्यूक्लियर पावर है।
फ्रांस भी है, बाकी
तो ये अगर देख देखें तो इसका असर जो है ज़रूर दुनिया की तेल और गैस की मार्केट पे पड़ा है। इस वक्त यूरोपियन यूनियन में गैस के दाम बीस बीस परसेंट बढ़ा है एक दिन में। तो ये चीज़ें बड़े ख़तरनाक है हमारे लिए भी, क्योंकि कोयला के दाम बढ़ रहा है, तो क्यों कोयला की इस पे भी सैंक्शंस है, तो कोयला के दाम पर बढ़ रहा है। रूस को बेचना आसान नहीं हो रहा है क्योंकि यूरो और डॉलर के सैंक्शंस है, लोग इसी करेंसीज में ख़रीदना बेचना कर रहे थे अभी तक। तो इसीलिए कोल के इंटरनेशनल कोल प्राइसेस इस वक्त करीब तिगुना बढ़ गया है और इसका असर हमारे पावर प्लांट पे पड़ा है, जो
सब जगह बिजली, हाँ बिजली जो उत्पादन है कटौती हो रही है।
कटौती हो रही है, इम्पोर्टेड कोल से जो बिजली घर चलती थी वो बंद हो बंद हो गया है। तो अब जो शॉर्टेज है और ज़्यादा कोयला चाहिए हमारे डोमेस्टिक प्लांट से, उसके लिए तो हमारी सरकार ने इस तरह से प्रबंध नहीं किया, तो उसका एक क्राइसिस हम देख रहे हैं। पर मूल बात जो है, ये क्राइसिस दुनिया के हर देश का टच करेगा जब तक ये जंग के नाम पे इकोनॉमिक वॉर जो हो रहा है रूस के ऊपर, ये बंद ना किया जाए।
जी, आप कह रहे हैं, और उस, उसी समय हमें ये भी दिखाई दे रहा है कि ये जो युद्ध है, युद्ध का जो पूरा माहौल है ये और बढ़ता ही जा रहा है। जिस तरह से अमेरिकी राष्ट्रपति ने कांग्रेस से कहा है कि भाई हम इतना पैसा हमें चाहिए और इतना यूक्रेन पर आ, हमें खर्च करना है, उसमें हथियारों के लिए अलग से उन्होंने बजट भी आ, मांग की है। तो ऐसा लगता है कि जो युद्ध वाला पूरा का पूरा सीन बना हुआ है वो कहीं से भी शांति की कोई राह तो निकल नहीं रही है। तो उसमें जो शांति वाली बात हम कर रहे थे कि एक राह निकलनी चाहिए, अमेरिका जिस तरह से और NATO देश जिस तरह से तैनात है और उनका टारगेट है कि किसी भी सूरत में रूस को वो कमजोर करना ही लक्ष्य दिखाई दे रहा है, भविष्य तो बड़ा संकट वाला, संकट बढ़ता ही दिखाई दे रहा है।
देखिए, वो तो साफ बता रहे यही चीज़ कि उनका लक्ष्य है कि रूस को कमज़ोर करे, वीकेंड रशिया। तो ये अगर लक्ष्य है तब समझ में आता है क्यों शांति की बातचीत न करके वो सिर्फ आर्म्स कितना देंगे यूक्रेन की बात कर रही है। तो मैंने जो पहले भी कहा है कि fight Russia to the last Ukrainian, तो आखिरी यूक्रेनियन को इसमें झोंक दे और इससे रूस वीकेन हो जाएगा, ये उनकी सबसे बड़ी लाभ दिखाई पड़ता है। ये उनका मकसद इस वक्त यही है।
और हमले भी कुछ उस दिशा में गए हैं रूस की तरफ,
हमले यूक्रेन से अंदर से हो रहा है। कहा जाता है कि इसकी पूरी जो प्लानिंग और उसकी जो इंफॉर्मेशन सैटेलाइट इमेज से लेकर हर चीज़ का वो अमेरिका और वेस्टर्न पावर से मिल रहा है यूक्रेन को, उसके वजह से कोऑर्डिनेट कर पा रहे हैं रशिया के अंदर की स्ट्राइक भी। मैं इन चीज़ों पर ज़्यादा नहीं जाना चाहता हूँ। मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कि बहुत पहले से ये कहा जा रहा था कि रूस जंग चाहता है, पर हकीकत यह है कि NATO की ईस्टवर्ड एक्सपेंशन जो था, लगातार पूर्वी दिशा में रूस के बॉर्डर तक जाने की जो दिशा थी उसमें कोई कमी सिर्फ आई ही नहीं।
रूस की तरफ जो जा रहा था।
रूस ने जब बोला था बोला था कि यूक्रेन की न्यूट्रलिटी NATO ना ज्वाइन करे, ये हमारा शर्त है, इससे बातचीत करिए, और अमेरिका लगातार इसको इनकार किया। तो वो इसीलिए कि वो एक्चुअली जंग चाहते थे रूस के खिलाफ ये जंग हो, रूस कुछ करे तो ये जंग हम चलाए जाएंगे। लगता तो है इसीलिए इस वक्त के जो अस्त्रों की बड़े भारी पैमाने पर अस्त्र दिया जा रहा है, जबकि उनके खुद की अपनी स्टेटमेंट उनकी डिफेंस डिपार्टमेंट वगैरह से आ रही है कि ये तो एक महीने का अस्त्र जो हम दे रहे हैं वो एक हफ्ते में उनका खर्चा कर रहे हैं, एक हफ्ते का अस्त्र एक दिन में खर्चा कर रहे हैं।
हम्म खर्चा
और ये भी नहीं हमें मालूम, ये भी उनका स्टेटमेंट है, हमारा नहीं, हमको नहीं मालूम वो अस्त्र जा कहाँ रहा।
जा कहाँ रहे हैं। तो निश्चित तौर पर जो पूरा का पूरा मुद्दा है, जो पूरी की पूरी तस्वीर सामने आ रही है, उसमें ये बात तो साफ है कि जो सैंक्शंस लगे हैं उनसे जो बचाव का रास्ता है वो उन देशों ने निकाल लिया है जिन्हें ईंधन की ज़रूरत है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ जो युद्ध उन्माद है, युद्ध की तैयारियां हैं, युद्ध के लिए पूरा माहौल बनाने वाला है, वे ताकतें बहुत सक्रिय हैं। अमन, अमन की बात करना, शांति की बात करना कहीं दूर दूर तक किसी के भी कार्ड में दिखाई नहीं दे रहा। शुक्रिया।